परसों कल्कि मूवी की सेकेंड ट्रेलर के साथ thalapathy vijay की upcoming movie the goat की एक छोटी सी Glimpse भी रिलीज किया गया, पर कल्कि मूवी की ट्रेलर के चक्कर में मैं तो भूल ही गई थी कि the goat की Glimpse भी रिलीज हो चुकी है, जो काफ़ी अच्छी एंड प्रॉमिसिंग नजर आ रही है। ये एक science fiction action drama movie है जिसे Venkat Prabhu ने डायरेक्ट किया है। अब चलिए Glimpse के बारे में बात करते हैं। लगभग एक मिनट की Glimpse है, जिसे देख के ज़्यादा कुछ तो नहीं पता चलता, पर Glimpse को अगर ध्यान से देखें तो Glimpse के लास्ट के पाँच सेकंड में जो फ्रेम देखने को मिलती है उसे देख के एक अंदाज़ा लग जाता है कि हमें फिल्म में क्या देखने को मिल सकती है। फर्स्ट फ्रेम में हमें देखने को मिलती है कि विजय कार में बैठे हैं और कार के बाहर कुछ लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हालांकि जो बैनर्स पकड़े हुए हैं वो रशियन भाषा में लिखा गया है, जिसे अगर गूगल में ट्रांसलेट करें तो पता चलता है कि वो लोग इंडियंस के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। Glimpse में thalapathy vijay के कैरेक्टर को देख के लगता है कि वो एक साइंटिस्ट या कोई प्रोफेसर है। वैसे हमें ये भी पता चलता है कि कहानी सिर्फ रशिया में ही सेट नहीं होगी, कहानी अलग-अलग देशों में भी घूमने वाली है। इस सीन में जहां विजय के साथ उनका टीनेज कैरेक्टर है, ये रशिया है जहां वो रहते हैं। और फिर इस फ्रेम में हमें थाईलैंड देखने को मिलती है और शायद ये जो जगह है ये चाइना है, जिसमें हमें थलापति की टीनेज कैरेक्टर देखने को मिलती है। हाँ, पर उसका शकल नहीं दिख रहा है, पर ऐसा लग रहा है। उसके अलावा जहाँ वो खड़ा है वो एक लैब जैसा दिख रहा है और उसके नीचे अगर गौर से देखें तो यहाँ चाइनीज भाषा में लिखा गया है जेनेटिक इंजीनियरिंग एंटरप्राइज, जिससे ये साफ हो जाता है कि इस लैब में ह्यूमंस के ऊपर कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है। इस फ्रेम में यहाँ भी कुछ लिखा गया है, पीक बाय ग्यारह बिलियन बाय टू थाउजेंड फिफ्टी। इससे ऐसा लगता है कि फ्यूचर में कुछ ऐसा होने वाला है जिसे रोकने के लिए विजय कोशिश करने वाले हैं, पर आखिर ऐसा होगा क्या, ये तो ट्रेलर या फिल्म आने के बाद ही पता चलेगा। वैसे सुनने को मिला है कि ये film Hollywood movie Gemini Man की रीमेक है। वहाँ लीड कैरेक्टर एक एसोसिएशन था जो किसी के कहने पर लोगों को मारता था। वो रशिया में रहता था और फिल्म में उसका एक क्लोन भी था जिसे विलेन ने बनाया था लीड कैरेक्टर को मारने के लिए। अगर आपको याद है तो हम चाइना के लैब में देखे थे कि एक बॉक्स में जेनेटिक इंजीनियरिंग लिखा गया था जिससे हम क्लोन बना सकते हैं। तो हो सकता है ये मूवी जेमिनी मैन से इंस्पायर हो। फिल्म के मुताबिक उस क्लोन के पास भी सोचने समझने की शक्ति थी, इसलिए पहले पहले तो वो लीड कैरेक्टर को मारना चाहता था, पर बाद में जब उसे विलेन की सच पता चलती है तब वो विलेन का साथ ना देके लीड कैरेक्टर के साथ हाथ मिला लेता है। और इस फिल्म में अब तक आई पोस्टर एंड इस Glimpse को देख के कुछ कुछ ऐसा लग रहा है शायद हो सकता है विजय का जो टीनेज कैरेक्टर है वो एक क्लोन हो, पर विजय की एक फैमिली भी है जिसमें उसका एक बेटा भी है, तो ये कहना मुश्किल है कि ये क्लोन ही है। कुछ लोगों का कहना है कि फिल्म में हमें विजय की ट्रिपल लुक देखने को मिल सकती है। एक क्लोन होगा, दूसरा विजय का अपना बेटा और विजय की वाइफ मर गई होगी। पर कुछ लोगों का ये कहना है कि फिल्म में टाइम ट्रैवल का कॉन्सेप्ट देखने को मिलने वाली है। पर ये तो सिर्फ फैन थ्योरीज हैं, हम पूरी तरह कंफर्म नहीं कह सकते कि एक्चुअली में फिल्म की स्टोरी क्या होगी। वैसे Glimpse में युवन शंकर का बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ जिस तरह से दोनों कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस किया जाता है वो देखने में काफ़ी सॉलिड नजर आती है। बैकग्राउंड म्यूजिक भी ज़बरदस्त थी और प्रोडक्शन वैल्यू भी काफ़ी अच्छी नजर आ रही है। पहली बार हम विजय को किसी science fiction movie में देखने वाले हैं, जिसके लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ। वैसे आपको Glimpse कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए
बाय बाय, टाटा, खत्म।